पूर्वांचल के माफिया डॉन मुन्ना बजरंगी की गोली मार कर हत्या कर दी गई है। पूर्वांचल के दूसरे माफिया डॉन मुक्तार अंसारी का दाहिना हाथ माने जाने वाले मुन्ना बजरंगी का असली ना प्रेम प्रकाश सिंग है। मुन्ना बजरंगी को हत्यार रखने का बड़ा शौक था। वो फिल्मों की तरह एक बड़ा गैंक्स्टिर बनना चाता था। यही वज़त थी कि 17 साल की नावालिक उम्र में ही उसकी खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया। जौनपूर के सुरही थाना में उसके खिलाफ मारपीट और अवैद असलहा रखने का मामला दर्ज किया गया। इसकी बाद मुन्ना ने कभी पलट कर नहीं देखा। कहा जाता है कि मुन्ना अप रात की दुनिया में अपनी पहचान बनाने की कोशिश में लगा था। 1994 में मुन्ना बजरंगी को स्चेफ ने घेर लिया। उसे गोली भी लगी लेकिन वो बच गया। इस घटना के बाद मुन्ना बजरंगी ने पूरवांचल के दूसरा माफिया डॉन मुकतार अंसारी से हात मिला लिया। 2005 में मुन्ना बजरंगी पर मुहमदाबाद के बीजेपी विथाया प्रश्नानंद राय की हत्या का आरोप लगा। जेल में हुए इस हत्या के बाद यूपी के सियासी महकमे में हडकम बच गया। इस घटना के बाद मुन्ना अपरात की दुनिया का खुंखार शक्स बन गया। इसके बाद मुन्ना ने अपने नाम और खौफ का अस्तमाल का कोईला और स्क्रैप व्यापारियों से करोडो रुपई की रंगदारी वसूली। 2009 में मुन्ना बचरंगी ने यूपी पुलिस के सामने मुंबई में सरेंडर किया। इसके बाद इस चक्स ने अपनी राजनितिक पारी शुरू की। 2012 के विधानसभा चुनाव में मुन्ना ने मडी आहू विधानसभा से किस्मत आजमाई। लेकिन वो हार गया। मुन्ना बचरंगी जौनपूर, सुल्तानपूर, तिहार, मिर्जपूर, जासी और पिली भी जेल में भी बंद रह चुका है। मुन्ना बचरंगी पर 20 लोगों की हत्याकारोब है।